दन कमाना चाहते हो? सुन्दर्तम इस्त्रियां चाहते हो? सुन्दर्तम पुरुष चाहते हो? हम दिलाएंगे? इनके पास है वो क्यों सुसाइड कर रहे हैं? अपने शक्ती का प्रदरिशन करो! अगर तुम्हारे अंदर होगी तो मैं चलूँगी! तो कि भगवान और इस्त् करती नहीं हो सकती! फिर इस्त्रियों को गाली दोगे, इस्त्रियों को उल्टा सीधा बोलोगे, एक तो भिगमंगय हूँ, उपर से प्यार कर रहे हूँ! मनीम आया है, कपीरा ख़़ा बजार में लिये लुगाठी हाथ, और जो घर जा रहे आपना सो चले हमारे साथ, माई दुनिया स्वा के परिवर्थन का खेल है, तुम शुरू तो करो यार, आओ एक कदम आगे निकालो! अब हम जिस फेस में गीता में एंटर करने जा रहे हैं, वो फेस हर व्यक्ति के जीवन में आता है, जब वो साधना शुरू करता है, तो हर व्यक्ति के सब, हम सब उस रस्ते से गुजारते हैं, वो बढ़ा खतरनाक सा फेस है वो, विशाद, भय, कि ये क्या यार, सब जाएगा, यहाँ छोड़ने के लिए कौन तयार है धर्दी बर, जबकि छूट वैसे भी जाएगा, मौत सब को छोड़, सब छोटा देगी, लेकिन जीवित रहते हुए छोड़ना, कभीर ने कहा नहीं, कभीरा ख़ला बजार में लिए लुगाठी हाथ, और जो घर जा रह का वर्चस्व समाज में कभी खतम नहीं होगा, कभी नहीं होगा, कोई माई गलाल पाइदा नहीं हुआ जो पुरोहित के वर्चस्व को खतम कर दे, चाहे हिंदू पुरोहित, चाहे मुसल्मान, चाहे क्रिश्यन, चाहे जो भी पुरोहित हैं, उनका वर्चस्व कभी खतम क्योंकि पुरोहित जो है कि वो सपने को पूरे करने का वचन देता है कि आइस बनना चाहते हो हम बनाएंगे दन कमाना चाहते हो, सुन्दर्तम इस्त्रियां चाहते हो, सुन्दर्तम पुरुष हम दिलाएंगे, अध्यात्म को कहता है इसाब छोडभो इसाब बैट्टी है, माया है, वेकार है, अरे भाहिया तो समझ में तो आए समझ में तो आएगी मिट्टी है माया है बेकार है बीना समझे छोड़ें लेकिन तब पर भी संतों के पास तमाम लोग जाते हैं और वो भी दुनियावी फिराग में जाते हैं वो जो तमाम लोग जाते हैं वो 99 दुनियावी फिराग में जाते हैं एक परसेंट और संतों को उसी एक परसन की ज़रूरत भी होती है बाकि वो अपना किरपा अपना अशिरवात सब पर बनाए रखते हैं सद्वुद्वी बनी रहती है घर में आचरन बना रहता है सद्भावना बनी रहती है प्रेम बना रहता है और फिर कब भगवान कि इसके ऊपर अपना हाथ रग दे या किसी को पता नहीं होता आप लगे रहिए आप इसकी चिंदा मत करिए मेरे जीमन में परिवर्तन काव आप लगे रहिए सेवा करते रहिए साधना करते लगे रहिए कबड़ाईये मत मेरा आपसे वादा है बिना किसी आकांग्षा के बिना किसी आशा के आप लगे रहिये किसी न किसी दिन बागवान स्वाम अपना हाथ आपके सर पर रख़ेगा तो बात यह चल लए थी कि जब भी कोई व्यक्ति साध्रह में आता एक बड़ी चुनोतिया हैं साधना की पहले शुरूआती अरंबिक चुनोतिया उसका तो बड़ा अनन्द आने लगता है और एक बार अनन्द आना शुरू हुआ फिर तो बीचोंदित कोई आता है बार पीच्छे कोई आता है सारी लड़ाई यही तक है आनन दाने के एक बार आनन दाने लगा फिर तो पीछे कोई आता है तो वो अर्जुन के सामने भी वही चुनाऊती है अब वो अर्जुन क्या कह रहा है भगवान से तो अब अर्जुन उस चरण में एंटर करने जा रहा है जहां मैंने का हर साधक की एंट्री होती है और वो बड़ा बड़ा खतरनाक सा चरण है बहुत खतरनाग इस दुनिया को माया मानना मन के लिए संभव नहीं है मन ही माया है तो जब तक मन है तब तक माया जिंदर रहे कि इस दुनिया को माया मानना मन के लिए संभव नहीं है क्योंकि सारी माया मन के चारो तरफ घूमती है भाईया रॉल्स रॉइस में बैठो के आनंद की फीलिंग आएगी साधना को जो सबसे चुनौती पूर्ण दोर है वो यही है कि मन ही माया है मन यह जो मन है यही माया है तो जब तक मन खतम नहीं होगा तब तक माया खतम नहीं होगी इसने तो लोग बहुत परिशान होते हैं कि भाईया आनंदारा इस माया का कैसे छोड़ दें पतनी बच्चा घर परिवार रुपया पैसा इस्त्री पुरुष सब में सुक मिल रहा है दुख तो खैर चलो आई सुख भी तो मिल रहा है उसको कैसे छोड़ दें लिए सारा मन माया का संब्द्ध है मन खतम माया खतम उसके बाद व्यक्ति भी खतम मरो एजोगी मरो गुर्कनाथ जी का सबसे चबरदस्त इसलोग है मरो एजोगी मरो कुरान भी कहते है मुंता मुंता अतला किबला मूतू मरो एजोगी मरो अब अर्जुन जा रहा है उस फील्ड में 22 लोग 22 लोग कह रहा है याव देता निरक्ष अहम युद्ध कामना ववस्तितान कैमर्य सह युद्ध वयाम इसमेनर युद्ध वयाम इसमनर समुद्धुम्य मतलाव जब तक मैं इन इस स्थत हुए युद्ध की कामना वालों को अच्छी प्रकार देख न लूँ इस युद्ध के उद्योग में मुझे किन किन के साथ युद्ध करना योग यह is इस युद्ध व्यापार में मुझे किन किन के साथ युद्ध करना है अब अर्जुन अक्टिवेट हो रहा है करा मुझे देखना है मुझे किस से किस से लड़ना है कि समसा अधान सच लोग है कि मुझे करा मुझे देखना है मुझे किस से किस से लड़ना है यह बड़ी बात है लेकिन व्यक्ति को पता ही नहीं चलता आजीवन व्यक्ति को पता नहीं चलता कि वो अंजाने में किस चक्रव्यू में फसा हुआ है अंजाने में किस चक्रव्यू में फसा हुआ है मैं के चक्रवियू में फसा हुआ है अज्ञानता के चक्रवियू में फसा हुआ है आसक्ति के चक्रवियू में फसा हुआ है भ्रह्म के चक्रवियू में इन्हों नहीं तो चक्रवियू बनाया था जिसमें अभिमन्यू फस गया लेकिन अभी मन नहीं हो अभय मन चक्रविव में घुसा दो पर बिना गुरू के घुस गया सिरकेशन हाई नहीं साथ में हिर्चिकेशन साथ में हाई नहीं तुमारा गया चाहे जितना आब हैमन हो लेकिन अगर बिना कृष्ण के अंदर चला जाएगा तो मारा जाएगा बिना गुरू तो संभव ही नहीं सब इस चक्रविव में उल्जे हुआ है सब अब अर्जुन उट रहा है करा मुझे दिखाओ मुझे किस से किस से लड़ना है आप भी देखो आप किस से किस से लड़ रहा हूँ है ही नहीं सब का नाम इस दुनिया में मिला है सब को मैं अवद ओजा पैदा हुआ तो मेरे मत्थे पे तो ही लिखा था अवद ओजा किस दुनिया ने नाम दिया और दुनिया में फिर इस मैं के साथ समाज जुड़ गया परिवार जुड़ गया देश जुड़ गया जाती जुड़ गई मैं और मजबूत होता चला गया समाज का काम ही है मैं को मजबूत करना नहीं तो समाज खतम हो जाएगा फिर अज्यांदा अज्यांदा लगता है कि इंद्रिय और मन के सिवा कुछ है नहीं शरीर के सिवा कुछ है नहीं शरीर को रंगों पोतो शरीर को बढ़िया खिलाओ शरीर को मस्त रखो बागी कुछ है नहीं आ सकती जिनके पास धन नहीं है उनसे पूछो फरजी जुड़े हुए लोगों से कोई पूछने वाला नहीं है बरम इस्त्री से मज़ा आ रहा है पुरुष से मज़ा आ रहा है गाली से मज़ा आ रहा है जिनके पास है वो क्यों सुसाइड कर रहे है आज अर्जन्ग गारा मुझे दिखाओ 22 वे श् Lok में अर्जन्ग गारा मुझे दिखाओ कि मुझे किससे किस से लड़ना है यह बढ़ी बाध यह साधना-P arrest की बड़ी बात है जवाब को यह जनना हो कि आपको किससे किससे लड़ना यह कि थेस्टव श्लोक और स्यों वान वेक्षाहम यह एटत्र समगता तुनरतरास्टस दुर्बुद्र युद्ध्य प्रियाचिकी चिकरश्वा दुर्बुद्धी दुर्योधन का युद्ध में कल्यान चाहने वाले जो जो लोग इस सेना में आए हैं उन युद्ध करने वालों को मैं देखूंगा इसलिए खड़ा करें मोह रूपी दुर्योधन मोह मईद परिविर्थियों कल्यान चाहने वाले जो जो राजा इस युद्धिमया है उनको मैं देख लूँ यह है साधना की शुरुवात दिखाई पढ़ने लगना कि यार मैं सुबेद चार बज़े उठना चाहते हो आपके पापा आगे कहते हैं मत उठो आपकी मम्मी आपके रिष्टेदार आपके दोस्त कोई आता है उस वक्स अभी सो रहा होते हैं तो कौन उठने नहीं दे रहा ह मन आप पांच घंटा पढ़ना चाहते हो कौन नहीं पढ़ने दे रहा है मन आप नशा नहीं करना चाहते हो नहीं करना चाहते हो लेगिन कौन उसके पक्ष में सारे तत्थ रख देता है मन आरे सभे पियत है अमरीका लंदन मा तो छुनान नान बच्चे पियत हैं आप ध्यान योग करना चाहते हो कौन कल के लिए टाल रहा है मन कि साधना पत की पहली शुरुवात है खुद पर नजर का आना कबीर नहीं तो कहा बुरा जो देखन मैं चला बुरा न मिलिया कोई और जो दिल खोजूं आपना मुझसे बुरा न कोई पहली बार जब इस मन के दर्शन व्यक्ति को होते हैं पढ़ा अश्यर होता हुसे कि अ कि सारे दिक्कतों का हल साधना की जरूत इस मन की वज़ा है इस मन को एक रोग है देखो अर्जुन पलेटा अपनी तरफ यह अपनी तरफ पलेट नहीं पहला चरण है जब तक आप बाहर समस्या का समाधान ढूंट रहे हो मिलेगा ही नहीं हाई नहीं कोई इस्तरी किसी पुरुष के घर बैंट बाजा लेकर बराद लेकर आई हम ही जाते हैं लेकर फिर जीवन भर चिलाते सोशल कर रही सोशल कर रही है परिसान कर रही है बीवियां बहुत प पराद लेकर तो उसको लगा कि यार बहुत पावर्फुल आदमी सो लोग इसके साथ चलते हैं अब तलवार बांदे थे गोड़ब पाइटे थे कुछ लोग हाती बैट यातने मुकुट लगाए थे राजा बने हुए थे फिर राजा बनने के बाद जो तुमारे घर में आ गए तो उसने देखा आपको शेरवानी पहिने हैं और जो है बढ़ियां जो है मुकुट लगाए है तलवार लगाए और जूता शांदार पहिने है घड़ी लगाया है और काजल बढ़ियां चमक रहा है जानदार है और जब घर में आई एक फटी बनियाईन पहिने हो लुंगी बांदे हो खाइनी बना रहा है हो तुम सोच के देखो इमाजिन दोनों चित्र का इमाजिन करो तो कुटे की नहीं कि हमारे घर आये थे बहरूपिया बन गए ऐसे ही आया होते लुंगी पहिन के यह जो बनियाईन में 73 छे थे ऐसे बनियाईन पहिन के आये होते हैं तब हम डिसाइड करते कि तुम्हारे साथ चलना है कि नहीं चलना है कि यही तो था स्वेंवर स्वेंवर यही तो था मरे हुए कि शादी नहीं हो सकती कि स्वेंवर यही था कि आओ मेरे घर अपने शक्ति का प्रदर्शन करो अगर तुम्हारे अंदर होगी तो मैं चलूंगी क्योंकि भगवान और इस्त्री शक्ति के साथ ही रहते हैं कमजोर और भिकमंगों के साथ नहीं रहते हैं क्याना का रहा है हो चांदी की दीवार न तोड़ी प्यार भरा दिल तोड़ दिया एक धन्वान की बेटी ने निर्धन का दामन छोड़ दिया भिकमंगे होके प्यार कर रहा हो इतनी हिम्मत है तुम्हारी एक तो भिकमंगय हूँ उपर से प्यार कर रहा हूँ और जिसको प्यार कर रहा हूँ अगर उसको चान्दी की दिवाल चाहिए लागत देज़ो पिर इस्त्रियों को गाली दोगे इस्त्रियों के खिलाफ लिखोगे इस्त्रियों को उल्टा सीधा बोलोगे इस्त्री आज की इस्त्रियां खराब होगे कहीं कोई कुछ नहीं खराब हुआ पांच हजार परसेंट, पांच लाख परसेंट, पांच करोर परसेंट, कोई इस्तरी खराब नहीं हुए, पुरुष कमजोर हो गया, साधना छोड़ो दीना, और साधना ये मन के लिए, ये साधना क्या है, मन का एक बहुत बड़ा फीचर है, आदत, इसको समझ लेना बहुत ज़रूरी है, आदत, इसलिए जब आपको किसी को दशरा पिलवाना होता है, तो हफ्ते बर खुद के पैसे से पिलाता है, मन को कोई भी काम बस 21 दिन करवा दो, मैकसिमम, मैं नुएडा से जाता था करोल बाग, तो नुएडा से करोल बाग जाने के दो रास्ते हैं, एक D&D का रास्ता है, सराय काले खाला होते हुये, एक रास्ता है, ITO होते हुए, अीटियो वहला रास्ता शरल है शॉट मियरा मेन सराय काला खरन से जाता था निलेमों आपके तो मेरा कभी मैं नी हूता था याई टीओ की तरब मूलने का किया कि तो समुथ जब गाली चलाने आया तो मेर अब जब यह गाली आएटियू की तरब मोड़े मम का है उदार जारों का भाई यह कम है रास्ता चोटा है आदत इस आदत को तोड़ने का नाम है साधना और जब कोई चीज टूटती है तो कस नहीं होगा तुम शुरू तो करो यार आओ एक कदम आगे निकालो गुरु महराज तो हही है साथ में कुछ नहीं होगा मोटिवेशन से जिस अगर तुम्हारा जीवन 99 पर्तिशत महनत और एक परसेंट मोटिवेशन पर चलता है तो तुम महान बन जाओगे और अगर इसका उल्टा है तब कुछ नहीं कर पाओगे 99 पर्तिशत महनत और एक परसेंट मोटिवेशन पर जीवन चलना चाहिए सुना यार बहुत सारे लोग इस देश में अच्छा बोल रहे हैं बहुत सारे लोग हैं बहुत सारे हैं मैं नाम गिना हूँ तो एक दो लोग नाराज हो जाएंगे बहुत सारे कभी वैसे चार लोग ऐसे हैं भारत में जिनको मैं व्यक्तिकत तौर पर मानता हूं कि बहुत अच्छा बोलते हैं बहुत अच्छा एक तो आचार प्रशान जी है अच्छा बोलते हैं तथ्यात्मक बोलते हैं बढ़ियां बोलते हैं और थ्वासा आकर्मक होई आते हैं व्यक्ति को लेकर कि जागो यार क्योंकि वह उस रास्ते से आएं हैं ऐसा मेरा अनुभव है मैं कभी उनसे मिला नहीं ना मेरी उनसे कोई बातचीत होती है लेकिन जब भी में उनके किसी पॉइंट को सुनता हो तो अनुभव के स्थर पे कही बाते होती जब भी आप किसी को सुनते हो तो आपको पता जलता है कि यार ये bookish language बोल रहा है या अनुभव पर बोल रहा है तो आचार प्रशान जी क का तो क्या कहना है शिवानी दीदी को मैं मिला वडोद्रा में वो तो साक्षाद भगवान की मूरत है एक जैसे वो टीवी पर है वैसे ही वो व्यक्तिगत है उतनी ही शांती उतनी चमक रौनक चेरे पर और मैं तो कहता हूं कि हर व्यक्ति को दिन में कम से कम एक बार अगर सु शिवानी दीदी को सुझ को मुझे ऐसा फील होता है उनसे मिलकर उनको देखकर मैं बड़ा सौभाकिशाली राव अडूद्रा में मैं उनसे मिला और वो तो साक्षाद देवी का रूप है आप उनके सामने पहुंचोगे आप खुदी शांत हो जाओ इतनी जबरदस्त पहरत के लिए शिवानी दी तो और प्रेवानत महराज की क्या कहने है आज कल तो एकदम टॉर्पीडो मिसाइल मार रहे हैं चारो तरफ गुस्सा जाते हैं एकदम कुरोध में आते कि छोल नो भोगों को पता है क्यों करुणा में कुरूध कर रहे हैं करुणा जाग रही है क्या जरूरत हो उस आदनी को बोलने की क्या मतलब है अब तो शरीर में हाई नहीं चैतन्य स्वरूप हैं छोड़ दें समाधी ले ले कल स्वामी प्रेमनंद कल चाहें कल तो समाधी ले ले ब्रह्म के साथ और अल्रटी जोड़ा हूं मैं ब्रह्म में विलीर हो जाएं लेकिन ऐसा मुझे फील होता है ऐसा मुझे एहसास होता है कि बड़ी दया आ रही है उनको आज के मनुष्य को देखकर उस दया ने उनको रोक रखा है ऐसा मुझे फील होता है कि इन चार लोगों को मैं व्यक्तिकत तौर पर कहता हूं कि आपको सुनना चाहिए एक बार तो दिन में सुनना ही चाहिए अब आप कहो चारों में से दो बता दो तो मुश्किल हो जाएगा तो चारों में से एक बता दो तो मैं कहूंगा प्रेमानत महराज को सुननों गुस्सा बहुत करते हो आजकल बड़ा अक्रमक हो जाते हो कोई बात नहीं संथ हैं और ठीक है वो बड़ी भले की दृष्टी से देख रहे हैं कि कहां जा रहे हो एक वीडियो उनका देख रहा था है उसमें बड़े कुरोधित थे कि जिन भोगों को तुम सोच रहे हो तुम्हें आनंद देंगे ये मलमूत्र का दौर अरे मैंने का म सबको करनी है कोई बच नहीं सकता आप टेंशन मत लो इसलिए जब भी कोई सामान घर का लड़का इस सद्धान्त को समच जाता है स्वैम को बदलने का सद्धान्त स्वायम को बदलने का सद्धान था तो माइकल डगलस जैसा हो जाता है पहली बार कोई बॉक्सर ने माइक टैशन को हराया था अबराहेम लिंकन हो जाता है जिसको ये बात पता चल गई कि बॉस ये सारी दुनिया स्वा के परिवर्तन का खेल है खुद के परिवर्तन का खेल है और खुद के परिवर्तन के लिए जलना पड़ेगा बस वही से उसके अबराहेम लिंकन बनने के रास्ते खुल गए वही से उसके गांधी बनने के रास्ते खुल गए वही से उसके मोधी बनने के रास्ते खुल गए और कोई option ही नहीं है सर है ही नहीं पल्टो अपनी तरफ जैसे अब अर्जुन पलेट रहा है ऐसे आप भी पल्टो अपनी तरफ जागो घूमो अपनी तरफ कोई बात नहीं धीरे धीरे एक एक कतम से शुरुवात करो अगर मूवी देखने की आदत पढ़ सकती है नशा करने की आदत पढ़ सकती है बार्क में आठ घंटा बैटने की आदत पढ़ सकती है तो उस आदतों को तोड़कर नहीं आदतें भी तो डाली जा सकती है पुरानी आदतों को तोड़कर नई आदतों को डालने का नाम है साधना और इस पत पर चलने का नाम है सन्यास जहां एक ही उद्देश है खुद को बदलना है परम उद्देश को प्राप्त करना है सेवा करनी है और समाज को एक नई दिशा दिखानी है जहन्त जहन्त